हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं बोला था पहले वीडियो में, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं string की। तो देखते हैं string को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं और string में कितने सारे methods हैं जो हम लोग को, हम लोग की प्रोग्रामिंग को बहुत ही सिंपल कर देते हैं। तो आते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं एक फाइल बनाता हूँ, उसका नाम दे देता हूँ मैं क्या, फोर्टीन वीडियो है, फोर्टीन डॉट string में दे देता हूँ, string data type dot P Y, आज नहीं भूलूंगा डॉट पी वाई, मैं डॉट पी वाई दे दिया। अब देखो इसे मैं पहले कट कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा हो गया है। पहली बात, हम लोग string को कैसे डिक्लेयर करेंगे, तो मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ कुछ भी नाम से, ए एस एस ले लेता हूँ। अब string को डिक्लेयर करने के दो methods हैं, एक तो सिंगल कोट्स लगा के उसमें मैं लिख दूँ हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो अगर मैं इसे प्रिंट करता हूँ, प्रिंट क्या करता हूँ एस एस को, और मैं एक और प्रिंट का यूज़ करता हूँ, प्रिंट करता हूँ एक और यूज़ का, और टाइप कर देता हूँ मैं, सॉरी टाइप ही रहा रहा है, ये लिख दे रहा है, टाइप लिख देता हूँ मैं टाइप ऑफ एस एस। तो देखो क्या आएगा, ये ये क्या आ रहा है, प्रिंट करेगा पहले टाइप में हेलो वर्ल्ड, मतलब जो एस एस हम लोग प्रिंट किया वो हेलो वर्ल्ड कर दिया, और टाइप में क्या किया, string किया, समझ रहे हो, पहले वाले से string किया। अगर हम लोग यहाँ पर डबल कोट्स लगाते हैं तब ये string ही करेगा, क्योंकि हम लोग, मैं पहले ही प्रिंट में भी बता चुका हूँ और string में भी, तो यूज़ कर सकते हैं हम लोग डबल कोट्स और सिंगल कोट्स दोनों। देखो ये फिर भी दे रहा है string, यानी कि अगर हमें string को डिक्लेयर करना हो तो हम लोग को डबल कोट्स में देना पड़ेगा string को। तो इस तरीके से string का यूज़ होता है। तो सॉरी, string का यूज़ इस तरीके से होता है। मैं डॉट लगाया। अब methods के बारे में मैं बताने वाला हूँ, methods किस लिए यूज़ होते हैं। सिंपली मेथड जो होते हैं वो हम लोग के कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम को सिंपल करने के लिए प्री डिफाइंड methods बनाए हुए होते हैं, जो कि प्रोग्रामर्स बना के, जो डेवलपर्स होते हैं, जो Python के डेवलपर्स हैं, उन्होंने बना के इसकी लाइब्रेरी में अटैच किया है, जिसका यूज़ करके हम लोग प्रोग्रामिंग को सॉल्व कर सकते हैं, सिंपल कर सकते हैं। लाइक अब समझ लो, इसे मैं ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, इसे मैं कमेंट कर देता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ Python string methods, Python string methods में दे दिया। अब देखो, अब मैं यहाँ पे देता हूँ S S equals to hello world में लिख देता हूँ hello world. First of all मैं बताना चाहता हूँ जो हमारा string है ये हमारा इम्यूटेबल data type है, और इम्यूटेबल और म्यूटेबल क्या होता है मैं उसे लिख देता हूँ यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ string, string is a immutable immutable data type, समझ रहे हो, इम्यूटेबल data type. इसमें डबल एम लगता है कि सिंगल एम लगता है, इम्यूटेबल सही है, इम्यूटेबल data type है। String is a immutable data type. Immutable data type का मतलब सिंपल से क्या होता है, मैं इम्यूटेबल data type का मतलब बताना चाहता हूँ, मतलब कि हम लोग इसके अंदर जो भी data है उसे हम लोग मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे। लाइक जैसे कि एरे में हम लोग चेंज नहीं कर देते हैं, तो हम लोग यहाँ पे हेलो वर्ल्ड में लिखा हूँ, ठीक है, हेलो वर्ल्ड लिखा हूँ, तो मैं अगर चाहूँ कि मैं आर को रिप्लेस कर दूँ किसी भी वैल्यू से, तो आर को मैं रिप्लेस नहीं कर पाऊंगा। ये string इसी को इम्यूटेबल कहते हैं। अगर मैं इसे रिप्लेस कर देता, रिप्लेस कर पाता इसके मतलब कि डायरेक्ट एल को रिप्लेस कर देता किसी वैल्यू से, तो इसे म्यूटेबल कहते हैं। तो म्यूटेबल का मतलब होता है चेंज कर पाएंगे, इम्यूटेबल मतलब है चेंज नहीं कर पाएंगे। तो मैं string एक बनाता हूँ, एस एस इक्वल टू मैं दे देता हूँ <clears throat> हेलो वर्ल्ड, ठीक है, हेलो वर्ल्ड दे दिया। अब मैं जैसे लाइक चाहता हूँ कि इसमें के सारे कैरेक्टर्स का यूज कर पाऊँ, तो मैं सिंपल से फॉर I in रेंज करता हूँ, ठीक है, आई in रेंज करता हूँ। रेंज क्या करूँगा, तो मैं इसमें बताना चाहता हूँ पहला चीज, अगर हम लोगों को कोई भी वैल्यू निकालनी हो, ठीक है, जैसे कि लाइक रेंज का फंक्शन यूज कर रहे हैं हम लोग, इसकी अब ये कहाँ तक चले वैल्यू, मैं चाहता हूँ टेन तक चले, ठीक है, टेन तक चले, टेन तक चलेगा। और मैं प्रिंट क्या करना चाहता हूँ, एस एस ऑफ आई, देखो इसमें इंडेक्सिंग होती है। अब मैं इसे रन करता हूँ, देखो क्या आ रहा है आउटपुट। आउटपुट आएगा क्या, यहाँ पे मैं एस एस ऑफ आई किया मगर प्रिंट तो नहीं किया ना, तो मैं यहाँ पे रहूँगा प्रिंट एस एस ऑफ आई। देखो अगर हमें कोई वैल्यू लेनी होगी तो हम लोग ये ब्रैकेट लगाएंगे और उसके अंदर उसकी इंडेक्सिंग वैल्यू दे देंगे। तो देखो प्रिंट क्या हो रहा है, H E L L O W O R L, यानी कि दस कैरेक्टर यहाँ तक पहुंचा है, तो वो यहाँ तक कर दिया नाइन तक, ठीक है, तो नाइन तक वो किया, यानी कि इसके अंदर पहले जीरो आएगा, वन आएगा, यानी इंडेक्सिंग देखो एच की जीरो है, ई की वन है, एल की टू है, थ्री है, फोर है, देन फाइव है, देन सिक्स सेवन एट, इस तरीके से इंडेक्सिंग इसकी चल रही है। तो हम लोग इंडेक्सिंग के बेस पे उसे हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। यानी कि अगर हम लोग चाहें तो देखो, अगर हम लोग चाहें कि हम लोग प्रिंट करना चाहते हैं ई को, तो मैं अगर चाहूँ तो एस एस ऑफ ई के इंडेक्स क्या है, जीरो वन वन इंडेक्स है, तो मैं यहाँ पे सिंपल से लिखता हूँ प्रिंट एस एस ऑफ वन। अब मैं देखो क्या आता है, एस एस ऑफ वन करने पे ई आ गया, यानी कि इंडेक्सिंग का यूज करके हम लोग कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें एक मेथड बताने वाला हूँ जो कि लेंथ मेथड है, ठीक है। लेंथ मेथड जो है कि Python में प्री डिफाइंड है, उससे हम लोग को क्या मिलता है, मैं अगर प्रिंट करता हूँ, यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ लेंथ ऑफ एस एस, तो एस एस में कितनी वैल्यूज है वो हमें मिल जाएंगी। देखो क्या है, एस एस में 11 कैरेक्टर्स हैं, यानी कि लेंथ फंक्शन क्या करेगा, इसकी लेंथ हमें प्रोवाइड कर देगा स्पेस को इंक्लूड करते हुए, यानी कि 11 कैरेक्टर्स हैं। अब हम लोग को ये जो लेंथ फंक्शन है ये यूजेबल कहाँ होगा, मैं यहाँ पर सिंपल से फॉर आई इन रेंज कर देता हूँ। रेंज कहाँ तक भाई चलाना है मुझे, बाय डिफॉल्ट फॉर में 0 से स्टार्ट होता है और इंड वैल्यू हमें देनी कंपलसरी है, तो हम लोग चाहते हैं लेंथ ऑफ एस एस तक चले और ये प्रिंट क्या कर दे, प्रिंट कर दे एस एस ऑफ आई को, यानी कि जैसे जैसे आई की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे वो इंडेक्सिंग इंक्रीज करता जाएगा। देखो अब ये हेलो वर्ल्ड पूरा प्रिंट कर दिया। अगर मैं चाहता हूँ नहीं एक ही लाइन में प्रिंट करें तो मैं इंड इक्वल्स टू लिख देता हूँ, स्पेस दे देता हूँ। अब देखो एक ही लाइन में स्पेस के साथ करेगी हेलो वर्ल्ड, ये प्रिंट कर दी। तो इस तरीके से हम लोग लेंथ का यूज़ करेंगे string में, और ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और ये लेंथ मेथड जो है हर जगह यूज़ होगा, इसे याद कर लेना। लेंथ, लेंथ लिस्ट में भी यूज़ होता है, टपल में भी होता है, हर जगह यूज होता है लिस्ट का। तो लिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, लेंथ सॉरी लेंथ को याद कर लेना। तो अब लेंथ के बाद हम लोग बात करते हैं string के कुछ methods के बारे में। string के कितने types के methods हैं, कौन कौन से हैं, तो मैं उसके लिए चलता हूँ, नेट पे दिखाता हूँ कितने types के इसके methods हैं। लगभग 40 से 50 methods हैं, तो मैं सारे तो बताऊंगा नहीं, सारे बताने लगूंगा तो बहुत ज़्यादा वीडियो बन जाएंगी। तो मैं दिखा दूंगा कुछ उसमें से जो इंपॉर्टेंट है वो बता दूंगा और आप लोग वहाँ से जाके सर्च कर सकते हो। तो मैं आता हूँ अपने गूगल क्रोम पे, और हाँ ये Playlist जरूर एक्सेस करना और सब्सक्राइब भी कर देना, शेयर भी कर देना। और सब्सक्राइबर तो बहुत कम है, अभी 246 हैं, तो आप लोग शेयर करोगे जब जिसे हमारा कंटेंट अच्छा लगेगा तो वो ज़रूर सब्सक्राइब करेगा, तो शेयर कर देना। तो आते हैं यहाँ पे सर्च करते हैं हम लोग। सर्च क्या करेंगे, सर्च करेंगे हम लोग string methods in Python, string methods in Python. अब देखते हैं हम लोग डब्ल्यू थ्री स्कूल खुला, इसे ओपन करते हैं। अब देखो string method in Python, string में कितने सारे मेथड है देख सकते हो लोग, capitalise, case fold, centre, count, encode, ends with, ये टोटल इतने सारे methods हैं। अब आप लोग सोचोगे इतने सारे याद कौन करेगा, याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, जैसे जैसे रिक्वायरमेंट होगी वैसे वैसे सोचना, क्योंकि सबका नेम जो है इंग्लिश वर्ड से फैमिलियर है। यानी कि अगर हमें कैपिटल लेटर में करना है कैपिटलाइज, अगर lower लेटर में करना है तो देखो lower होगा, यहाँ पे दिखाता हूँ lower, देख रहे हो ना, जैसे जैसे तुम्हें रिक्वायरमेंट होगी वैसे वैसे उसका नाम भी दिया गया है। तो अब मैं इसमें से कुछ बताना चाहता हूँ, कुछ को अभी बताऊंगा और नेक्स्ट वीडियो में कुछ को और एक्सप्लेन करूंगा।
दो वीडियो मैं लूँगा ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि मैं सारा नहीं बताऊँगा, सारा बताने लगूंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, और इतना बताने में मैं इसीलिए दिखा दिया। आप लोग इसे देखना चाहो, इसके एग्जाम्पल्स भी सब में दिए गए हैं। देखो मैं दिखाता हूँ, इसे भी जहाँ पे क्लिक करोगे आ जाएगा example, text equals to hello and welcome to the world. तो यहाँ पे सिंपल सा टेक्स्ट डॉट कैपिटलाइज कर दोगे तो देखो ये क्या आ रहा है, कैपिटलाइज वर्ड में आ जाएगा, यानी हर एक वर्ड का, यानी कि स्टार्टिंग सॉरी स्टार्टिंग लेटर जो है देखो एच में हो गया, ये कैपिटलाइज मेथड है। इस तरीके से सारे methods हैं, तो सबका यूज़ करके इसमें दिया गया है। तो मैं लेंथ अभी जो बताया, इसमें लेंथ का है कि नहीं दिया हुआ, सॉरी लेंथ जो है Python का इनबिल्ड है, वो कोई string का नहीं है पर्टिकुलर, इसलिए लेंथ हर जगह यूज़ किया जाता है। अब मैं आता हूँ कुछ methods इसके बताता हूँ जो इंपॉर्टेंट है थोड़े से, और इसके बाद वाले में मैं भी और भी कुछ methods बताऊँगा। तो मैं दो वीडियो बनाऊँगा जो तो मैं बताना चाहता हूँ। मैं इसे थोड़ा डिलीट करता हूँ, इस टर्मिनल को कट करता हूँ। देखो अब मैं एक सपोज एक ले लिया एस एस इक्वल टू, मैं एस एस ऐसी वेरिएबल नेम ले लेता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ हेलो वर्ल्ड, राइट। अब मैं इसे चाहता हूँ ये कैपिटल लेटर में प्रिंट हो, तो मैं यहाँ पर सिंपल से प्रिंट लिखूंगा, ठीक है, एस एस डॉट कैपिटल को हम लोग क्या कहते हैं, upper. देख रहे हो, जैसे ही क्लिक करोगे, जैसे एस एस डॉट करोगे ना, इसके जितने भी मेथड हैं सारे आ जाएंगे। देख रहे हो यहाँ पे देखो सारे methods आ रहे हैं। अगर पाईचार्म यूज करें तो भी आ जाएंगे, अगर वी एस कोड कर रहे हो तो भी सारे के सारे दिखने लगेंगे। कितने सारे methods हैं सारे इसमें दिख रहे हैं, ठीक है। आरजस्ट, पार्टीशन, स्प्लिट, टाइटल सारे के सारे दिख रहे हैं। ये जितने ऐसे दिखेंगे, जो डबल अंडरस्कोर आएगा उससे मत देखना, वो कोई मेथड नहीं है, वो अलग चीज़ है, अभी नहीं समझ में आएगा, उसके बाद समझ में आएगा वो क्या है। तो is alpha, is numeric, find, expand, मतलब ये जितने भी है ना सब एक methods ही हैं। तो मैं आता हूँ पहले, सबसे पहले upper करके दिखाता हूँ। देखो upper आ गया, upper का हम लोग अब यूज़ करते हैं और मैं प्रिंट के लिए रन करता हूँ। देखो ये प्रिंट क्या, सॉरी ये ऐसे होगा। आप देखो हम लोग करते हैं, अब ये फंक्शन को कॉल किया, अब देखो क्या हो रहा है, हेलो वर्ल्ड, यानी कि सारे के सारे लेटर्स को ये कैपिटल में कन्वर्ट कर दिया है, समझ रहे हो ना, सारे लेटर को कैपिटल लेटर में कन्वर्ट कर दिया है। तो ये हो गया हमारा string का मेथड, ठीक है। अब मैं इस पे यहाँ ऊपर लिख देता हूँ convert lower to upper using dot upper method, ठीक है, डॉट upper मेथड से कर सकते हो। अब मैं एक और करता हूँ यहाँ पे, अब मैं चाहता हूँ नहीं भाई lower में प्रिंट करे, जैसे कि सपोज अब मैं यहाँ पे ले लेता हूँ एस एस इक्वल टू में ले लेता हूँ, मैं यहाँ पे हैश देता हूँ, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ पूरा, कंट्रोल सी। तो मुझे ये कमेंट लिखने की ज़रूरत नहीं है, मगर मैं लिख रहा हूँ। अब बस मैं यही लास्ट लिख रहा हूँ, इसके बाद मैं कमेंट्स को नहीं लिखूंगा, मैं फटाफट दिखाऊंगा। lower lower इक्वल टू ये रहा, convert upper to upper to lower लिख देता हूँ यहाँ पे, Lower using dot lower method, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, पहले कैपिटल लेटर में सब कुछ लिख देता हूँ, H E double L O hello world, ठीक है। अब मैं इसे चाहता हूँ lower लेवल में प्रिंट हो जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे प्रिंट लिखता हूँ, print S S dot L O, देखो एल ओ डाला lower आ गया। और यहाँ पे हमें फंक्शन डिक्लेयर करना पड़ेगा क्योंकि ये इसके अंदर का मेथड अगर नहीं करेंगे तो हमें एड्रेस दे देगा। तो देखो मैं इसे रन करता हूँ, देखो अभी ये lower लेयर में प्रिंट हो रहा है। तो इस तरीके से upper एंड lower का यूज़ हम लोग करते हैं। तो अब मैं इन दोनों को कमेंट करता हूँ क्योंकि मैं एक ही एक चाहता हूँ फटाफट दिखाता रहूँ, ठीक है। अब मैं बस हेलो वर्ल्ड को कॉपी कर लेता हूँ। अब देखो इसी के साथ साथ मैं इसे स्लैश करता हूँ। अब देखो ये आ गया S S equals to hello world हम लोग दिए हैं। अब मैं कुछ मेथड इसके फटाफट दिखाना चाहता हूँ। एस एस डॉट, ठीक है, एस एस डॉट देखो क्या आ रहा है, कैपिटलाइज। कैपिटलाइज क्या करेगा, किसी भी string का पहला लेटर जो है वो कैपिटल कर देगा। देखो अब मैं रन करता हूँ, क्या आया ये, H hello world. Hello world में देखो एच जो है खाली एच को कैपिटल किया है, तो इसे कहते हैं कैपिटलाइज लेटर, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सिंपल से इसे कमेंट करता हूँ, इसे कमेंट कर देता हूँ। फिर मैं यहाँ पे लिखता हूँ print S S dot capitalise के बाद कौन सा आता है, केस फोल्ड। केस फोल्ड क्या करेगा, सारे के सारे लेटर्स जो हैं, मतलब केस फोल्ड का भी यही यूज़ है यार, कि पहला लेटर जो है उसे कैपिटल कर देगा। मैं दिखाता हूँ, देखो मैं इसे रन करता हूँ, देखो केस फोल्ड का भी वही यूज़ है। प्रिंट किया मैं हेलो वर्ल्ड, केस फोल्ड क्या किया ये, अच्छा अच्छा केस फोल्ड का यूज़ किस लिए किया जाता है मुझे याद नहीं आ रहा है। तो केस फोल्ड का यूज़ किया जाता है, केस फोल्ड का यूज़ किस लिए किया जाता है मुझे सही से कंफर्म नहीं हो रहा है, बट नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, नहीं तो फिर मैं देख ही लेता हूँ यहाँ पे आके सिंपल से जो हम लोगों ने ये खोला है, यहाँ पे केस फोल्ड होगा, मैं दिखाता हूँ क्योंकि इतने सारे इतना याद नहीं होगा, नॉर्मल सी बात है। केस फोल्ड देखो ये रहा। अब ये क्या करेगा, इसके पहले इस पर क्या लिखा था वो देखते हैं हम लोग, convert string into lower case, ठीक है, यानी कि ये lower केस में कन्वर्ट कर देगा, समझ रहे हो। अब मैं यहाँ पे अगर कैपिटल लिखता हूँ तो देखो कैपिटल आई थिंक कन्वर्ट कर देगा, H E double L O hello. अब देखते हैं हम लोग, हाँ देखो ये केस फोल्ड का मतलब है कि lower में करता है और lower भी lower में करता है, तो इसीलिए शायद मैं ध्यान नहीं दिया था केस फोल्ड पे, वो अभी को दिख गया तो मैं यूज़ कर दिया। तो इस तरीके से हम लोग इसका यूज़ करेंगे। अब मैं इसे भी हटाता हूँ, केस फोल्ड को भी हटाता हूँ, और केस फोल्ड के बाद अब मैं देखता हूँ मैं क्यों बार बार इसे कमेंट कर रहा हूँ, मैं केस फोल्ड को ही डिलीट कर देता हूँ। आप लोग इसे नोट कर लेना कॉपी में या फिर वेबसाइट में दिखाई दूँ, वहाँ पे जाके आप लोग सब देख लें। अब सेंटर मेथड आता है, ठीक है, सेंटर का यूज़ किस लिए करते हैं, एस एस डॉट सेंटर। इसमें देखो दो चीज़ें आती हैं, एक विथ आता है, एक फिल कैरेक्टर आता है। तो ये फिल विथ में हम लोग क्या करेंगे, विथ में हम लोग देंगे, हम लोग हेलो वर्ल्ड को कितने में प्रिंट करना चाहते हैं। मैं लाइक एग्जांपल दिखाता हूँ, मैं लाइक मैं चाहता हूँ हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाए, उसके पहले पाँच स्टार प्रिंट हो जाए, एक दो तीन चार पाँच स्टार, फिर हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो, हेलो वर्ल्ड, फिर उसके बाद जाके पाँच स्टार हो जाए, एक दो सॉरी एक दो तीन चार पाँच। अब हम लोग इसे काउंट करेंगे, टोटल कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस कैरेक्टर हैं टोटल, यानी कि इक्कीस के बीच में हमारा आ रहा है हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपल से सेंटर लिखूंगा, सेंटर में क्या लिख दूंगा मैं, सॉरी सेंटर में क्या लिख दूंगा मैं, विथ क्या दूंगा, ट्वेंटी वन दूंगा। और किससे हमें फिल करना है, फिल करना है हमें स्टार से। अब देखो ये प्रिंट क्या करेगा, प्रिंट वही करेगा जो मैं दिखाया था। प्रिंट क्या कर रहा है, प्रिंट नहीं कर रहा है बल्कि कुछ एरर दे दे रहा है। एरर क्या दे रहा है वो मैं देखता हूँ। ओहो, यहाँ पे देखो एक ब्रैकेट नहीं लगाया हूँ। अब मैं इसे रन करता हूँ, देखो क्या दे रहा है, ये हेलो वर्ल्ड दे रहा है, बीच में दे दिया ना सेंटर करके। अगर मैं यहीं पे थर्टी कर दूं तो ये थर्टी के बीच में ले जाके हेलो वर्ल्ड को रखेगा और फिल कर देगा स्टार से। अगर मैं यहाँ पे चाहूँ एट द रेट फिल कराना, देखो एट द रेट से फिल करेगा, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से हम लोग के सेंटर का यूज़ करते हैं। तो मैं सेंटर का बता दिया। अब हम लोग देखते हैं सेंटर के बाद कौन सा है, तो मैं इसी के साथ साथ फटाफट करते रहता हूँ। काउंट मेथड, देखो काउंट मेथड का यूज़ किस लिए किया जाता है। काउंट मुझे क्या करना है, ठीक है, काउंट में, काउंट में देखो तीन चीज़ें दे सकते हैं, सब एरे, सब लिस्ट दे सकते हैं, सब string दे सकते हैं, या फिर स्टार्ट या फिर एंड, ठीक है। स्टार्ट एंड का मतलब है कहाँ से कहाँ के बीच में सर्च करो, और काउंट का मतलब सिंपल से काउंट करना। मैं दिखाता हूँ काउंट क्या करे, एल को मैं काउंट कराना चाहता हूँ, तो एल की जितनी भी वैल्यू होगी इसके अंदर, हेलो वर्ल्ड के अंदर कितने एल हैं, एक दो तीन एल हैं, तो देखो ये थ्री प्रिंट करेगा। प्रिंट क्या किया, थ्री को प्रिंट कर दिया ये, राइट, थ्री को प्रिंट कर रहा है। तो अब मैं जैसे कि सपोज करो चाहता हूँ ये थ्री को प्रिंट कर दिया, अब मैं चाहता हूँ कि नहीं ये थ्री को तो प्रिंट करे, मगर ये प्रिंट कहाँ से कहाँ तक करे, तो हम लोग इंडेक्स इसका दे देते हैं, ये प्रिंट करे जीरो से लेकर के, ये जीरो है, zero one two three four, zero से लेकर फोर तक के बीच में प्रिंट करे, तो जीरो कॉमा फोर लिख दूंगा, यानी कि स्टार्ट एंड एंड। अब मैं देखो रन किया तो क्या आ रहा है, टू, जीरो से लेकर फोर तक के बीच में खाली दो ही एच है, यानी जीरो पे एच है, zero one two three four, zero से लेकर फोर के इंडेक्स में कितने हैं, दो ही एच हैं, तो इसलिए वो दो किया। अगर हम लोग यहीं पे सपोज कर दें फोर से लेकर के, ठीक है, फोर से लेकर के कहाँ तक जाए, फोर, फोर से लेकर के हम लोग छोड़ देते हैं, तो देखो क्या आ रहा है, ये फोर से लेके करते हैं तो एंड आ रहा है, यानी कि फोर के बाद अगर हम लोग छोड़ दे रहे हैं ऑटोमेटिक वो एंड पे क्या दिया हुआ है, माइनस वन, यानी कि लास्ट तक जाएगा, ठीक है। और ये लास्ट तक जाने का मतलब है माइनस वन, यानी फोर से स्टार्ट करें zero one two three four, zero से लेकर के लास्ट तक कितना है वो एल है, एक एल है सिंगल, तो एल दे दिया। इसके अंदर हम लोग string दे सकते हैं। और साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे चाहे तो मैं इसे पहले इसे हटा देता हूँ, बस चाहे तो हम लोग एच ई भी दे दें, यानी कि ये सब string हो गई, ठीक है, एच ई। अब देखो एच ई ये फाइंड करेगा, एच ई कितना है, बस एक ही बार एच ई आया है, ये रहा एच ई। अगर मैं यहीं पे आके फिर से एच ई लिख दूं तो देखो ये दो बार एच ई दे देगा, देखो दो बार एच ई आया है इसलिए दो दो वैल्यू को दिखा दिया। तो इसलिए हम लोग काउंट का यूज़ करते हैं। काउंट हम लोग जानना चाहते हैं कितने कैरेक्टर उसके अंदर हैं सेम टाइप के, तो इसलिए हम लोग काउंट का यूज़ करते हैं। तो अब मैं देखता हूँ कितना टाइम हो गया इस वीडियो को। तो ये वीडियो सत्तर मिनट का हो चुका है। अब मैं बस करूँगा इसे दो तीन मिनट में और नेक्स्ट वीडियो में मैं और जो बचे उन्हें बताऊंगा। एंड्स विथ में बता देना चाहता हूँ, एंड्स विथ का यूज़। एंड्स विथ में क्या करूँगा मैं, देखो एंड्स विथ में, एंड्स विथ में लाइक मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी string किस नंबर से, मतलब किस कैरेक्टर से एंड हो रही है कि नहीं। अगर मुझे कोई बोल दे, जैसे ये ज़्यादातर यूज करते हैं हम लोग फाइल हैंडलिंग, जब यूज़ करेंगे फाइल हैंडलिंग का ऑपरेशन, तब हम मैं दिखाऊंगा एंड्स विथ और स्टार्ट विथ का कहाँ यूज़ करेंगे। लाइक एक फोल्डर है, उसके अंदर बहुत सारी इमेजेस हैं और बहुत सारी म्यूजिक है, तो मैं बस फिल्टर करना चाहता हूँ कि खाली म्यूजिक फिल्टर हो या फिर सारी इमेज फिल्टर हो, तो हम लोग उसमें एंड्स विथ का यूज़ करते हैं कि एंड्स विथ में लिख देंगे dot J P G dot M P three. जैसे कि अगर आप लोग Music Player है आप लोगों का, Music Player में जब Music Player का फोल्डर खोलते हो खाली म्यूजिक्स दिखते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एंड्स विथ का यूज़ किया जाता है। एंड जो हुआ रहता है dot M P three, dot, dot M P three, dot A V I कुछ भी रहे वही दिखेगा। तो मैं एंड विथ करता हूँ। एंड विथ में क्या लिख देंगे हम लोग, इसमें भी देखो स्टार्ट और इंडेक्स, इंडेक्स दे सकते हैं हम लोग। स्टार्ट इंडेक्स अपने से दे के ट्राई कर लेना। मैं दिखा देता हूँ सफिक्स मतलब कि क्या हम लोग को देखना है एंड्स विथ। एंड्स विथ मैं चाहता हूँ देखें हम लोग किस पे एंड हो रहा है, एच ई पे। तो मैं देखता हूँ एच ई से हमारा क्या एस एस एंड हो रहा है, देखो ट्रू दे दे रहा है। ये ट्रू क्या है, ये बुलियन data type है, ट्रू एंड फॉल्स, बस ये ट्रू फॉल्स देगा। एच ई ई से मैं देखता हूँ एंड हो रहा है, अब देखो फॉल्स दे रहा है क्योंकि एच ई ई से ये एंड नहीं हो रहा है, ये एंड हो रहा है एच ई से, इसलिए ये एच ई पे ट्रू देगा कि भाई सही बात है एच ई से एंड हो रहा है। तो ये सिंपल छोटे छोटे methods हैं। और मैं दिखा देता हूँ डॉट स्टार्ट विथ भी है, तो मैं ऐसे नहीं दिखाऊंगा, मैं जैसे जैसे आता रहेगा वैसे दिखाऊंगा, इससे सिंप्लिसिटी रहेगी। एंड्स विथ आ गया, नहीं यार ऐसे फालतू में सर्च करना पड़ेगा, मैं स्टार्ट विथ भी दिखा देता हूँ। स्टार्ट विथ ऐसे समझ में आ जाएगा। स्टार्ट विथ देखो, स्टार्ट विथ का मतलब हम स्टार्टिंग का देख लेंगे, क्या स्टार्ट हो रहा है हमारा string एच ई से। देखो string ही देंगे हम लोग इसके अंदर, एच ई से स्टार्ट हो रहा है, सही बात है, एच ई से स्टार्ट हो रहा है। अगर हम लोग यहीं पे लिख दें एच ई एल से स्टार्ट हो रहा है, राइट एच ई एल से भी स्टार्ट हो रहा है। अगर मैं यहीं पे लिख दूं एच ई ओ से स्टार्ट हो रहा है, फॉल्स आ जाएगा, एच ई ओ से स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो इसलिए हम लोग स्टार्ट विथ का यूज़ करते हैं। ओके, देन नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके और कुछ सारे methods को बताऊंगा जो कुछ इंपॉर्टेंट मेथड है, like is upper, is lower, index, तो इन सबको मैं आगे बताऊंगा। इंसर्ट बताऊंगा, इंसर्ट तो इसमें है ही नहीं, तो इंडेक्स बताऊंगा, is upper, is lower, इन सब के बारे में बताऊंगा, और कुछ हैं नॉर्मल थोड़ा बता दूंगा। और हाँ, आप लोग जाके यहाँ पे सिंपल से सर्च कर लेना एक बार, यहाँ पे सारे पढ़ लेना कैसे कैसे इनका यूज़ किया जाता है। स्प्लिट मेथड हुआ, इंडेक्स मेथड हुआ, तो स्वैप केस हुआ, देख लेना। तो ओके, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.